Laxman pahadiya के बारे में आज हम इस वीडियो के माध्यम संपूर्ण जानकारी देंगे दोस्तों कि कैसे हम Laxman pahadiya जाएं और किस प्रकार से जाएं और यहाँ क्या-क्या फीचर दिए हैं। चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं और ऐसी ही जानकारी के लिए हमारे इस यूट्यूब चैनल Anoop Gurutek को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। दोस्तों धन्यवाद। Laxman pahadiya पर्वत के बारे में आज हम पूरी जानकारी देंगे दोस्तों। जैसे आप रोपवे ये जो उड़न खटोला उसे बोलते हैं हिंदी शब्द में, आप उड़न खटोला से भी आप घाटी सीढ़ी ना चढ़ करके आप उड़न खटोला से भी आप पूरे Laxman pahadiya के दर्शन ले सकते हैं, ऊपर जा सकते हैं। यहाँ टिकट कटता है दोस्तों, जैसे कि आप देख रहे हैं दोस्तों यहाँ पे टिकट कटता है। यहाँ इसमें रोपवे से आप जा सकते हैं Laxman pahadiya के ऊपर, या उड़न खटोला बोल सकते हैं इसे। जाने का अंदर जाने का रास्ता है दोस्तों। यहाँ पे आप आने जाने किराया है दोस्तों चालीस रुपये। यहाँ पे आप टिकट कटवाइए और आने जाने किराया है रोपवे का चालीस रुपये। इसमें से आप ऊपर जा कर के नीचे ऊपर Laxman pahadiya के बाद दर्शन कर सकते हैं। ऊपर शिव आराम से बैठ करके बिना सीढ़ी चढ़े हुए। इसमें लगभग Laxman pahadiya में डेढ़ सौ से ज़्यादा सीढ़ी हैं दोस्तों, जिससे लोगों को चढ़ने में दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। यहाँ पर लाखों लोग रो, रोज़ आते हैं। अगर त्यौहार हुआ तो बहुत सारे लोग और आते हैं। लगभग डेढ़ सौ से दो सौ सीढ़ी चढ़नी पड़ती है यहाँ पे Laxman pahadiya में। इसलिए बच्चों को और बूढ़ों को आने जाने में बहुत दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। इसलिए ये उड़न खटोला जो रोपवे के नाम से जाना जाता है, यहाँ पे किसी को खाली चालीस रुपये आपको लगेगा दोस्तों। इस चालीस रुपये में आप आराम से बैठ करके उस सीढ़ी ना चढ़ करके आप Laxman pahadiya के दर्शन ले करके वापसी आ सकते हैं दोस्तों। इसका भी प्रेजेंट टाइम में चालीस रुपये किराया है। जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पे बहुत सारे लोग रोपवे से दर्शन करने जाते हैं Laxman pahadiya में। चलिए तो आज हम भी रोपवे से Laxman pahadiya के दर्शन करके संपूर्ण जानकारी देंगे दोस्तों। आपको नज़ारा भी दिखाएंगे कि कैसे रोपवे में आप जा करके नज़ारा देख सकते हैं। जैसे कि हम चलने वाले हैं, रोपवे से चल चुके हैं। कुछ इस प्रकार से इसमें लोग बैठे रहते हैं। जैसे प्रेजेंट टाइम में भीड़ कम है तो कुछ कम लोग बैठे हैं। जैसे कि हम देख सकते हैं कुछ नज़ारा इस प्रकार से रोपवे से दिखता है नीचे साइड का, जैसे कि आप देख रहे हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं चित्रकूट के बारे में हम संपूर्ण जानकारी आपको देंगे दोस्तों इस चैनल के थ्रू, और इस चैनल के थ्रू को आप चित्रकूट के बारे में संपूर्ण जानकारी पा सकते हैं। अगर आप मेरे वीडियो में नए हों तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें दोस्तों, धन्यवाद। जैसे श्री रामचंद्र ने ग्यारह वर्ष का वनवास लिया था तो कामदगिरि पर्वत में रह करके ज़्यादा से ज़्यादा समय बिताए थे दोस्तों। इसमें घूमने योग्य बहुत सी जगह है घूमने योग्य, जैसे कि आप देख रहे हैं दोस्तों, Laxman pahadiya हो गई, सीता रसोई मंदिर, गुप्त गोदावरी, राम घाट, सती अनसुईया मंदिर और ऐसे ही बहुत सारे घूमने योग्य चित्रकूट में जगह हैं दोस्तों। तो हम आज आपको पूरी जानकारी इस वीडियो के चित्रकूट के बारे में देंगे। Laxman pahadiya जैसे कि आप देख रहे हैं, हम रोपवे से यहाँ पे नज़ारा दिखा रहे हैं आपको दोस्तों। यहाँ पे बहुत सारे राम घाट जैसे गुप्त गोदावरी गुफाएँ, सती अनसुईया, बहुत सारे आश्रम भी हैं घूमने लायक। Laxman pahadiya, हनुमान धारा, कामदगिरि पर्वत भी है, राम दर्शन भी है, आरोग्य धाम है, जानकी कुंड भी घूमने योग्य जगह है, गणेश बाग भी एक घूमने योग्य जगह है, वाल्मीकि आश्रम लालापुर भी घूमने योग्य जगह है, सबरी जलप्रपात भी घूमने योग्य जगह है, भरतकूप में भी घूमने योग्य जगह है। ऐसे बहुत से नज़ारे हैं जहां आप घूम सकते हैं दोस्तों। यहाँ पे बहुत सारे अच्छे अच्छे नज़ारे दिखेंगे आप जहाँ जिस जो जो नाम बताया हूँ दोस्तों, आप यहाँ पे आइए, बढ़िया घूमिए, घूमने योग्य बहुत सारी जगहें हैं। जैसे कि आप देखें, हम Laxman pahadiya को जा चुके हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं काफ़ी ऊंचा दिख रहा है यहाँ पे, और हम यहाँ पे पहुँच भी चुके हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं, अभी हम कुछ रोपवे से इस प्रकार से एंट्री करेंगे ऊपर अंदर की साइड, जैसे कि आप देख रहे हैं ऊपर से नीचे। दोस्तों आप ऐसी ही जानकारी हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। जैसे ये हमारे प्रयागराज में से करीब 113 किलोमीटर दूर पे चित्रकूट स्थित है। यहाँ पे चित्रकूट की परिक्रमा कैसे लोग करने आते हैं, परिक्रमा के बीच मार्ग में ही, परिक्रमा लास्ट में या तो बीच में बोले, इस, इस बीच में आपको ये पर्वत मिलता है दोस्तों, जिसे Laxman pahadiya के नाम से जाना जाता है। और Laxman pahadiya आप आइए, यहाँ पे घूमिए। जैसे कि हम Laxman pahadiya पहुँच चुके हैं। यहाँ पे काफ़ी मन साधु संत लोग रहते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से यहाँ का नज़ारा दिख रहा है। यहाँ पे लोग अक्सर राम लक्ष्मण जैसे भेंट करते हैं इस मंदिर में, वैसे ही भेंट किया जाता है। जैसे कि आप देख रहे हैं कुछ लोग यहाँ पे भेंट कर रहे हैं। यहाँ पे साधु वगैरह पंडित भी रहते हैं, बताते हैं आपको कैसे क्या करना है दोस्तों। जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पे नज़ारा बहुत अच्छा दिख रहा है, कुछ इस प्रकार से भेंटते हैं। और आप जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पे हम Laxman pahadiya में आ चुके हैं। Laxman pahadiya आप भी आइए, यहाँ पे घूमने को बहुत अच्छा दिखता है, यहाँ पे नज़ारा बहुत अच्छा है। यहाँ पे जैसे कि आप देख रहे हैं दोस्तों, अगर चित्रकूट आए हैं तो इस Laxman pahadiya में ज़रूर आइए। जैसे कि यहाँ पे औरतें भी या तो लेडीज हो या कोई भी यहाँ पे आए, अगर भेंटना ज़रूर पड़ता है Laxman pahadiya में। जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पे नज़ारा बहुत अच्छा है। यहाँ पे मूर्त भी, शिव जी की मूर्त भी है और यहाँ पे काफ़ी साधु संत लोग रहते हैं। और यहाँ पे रसोई ही बनाई जाती है, जैसे बोलते हैं घर। Laxman pahadiya में आप एक घर बनाइए जो पत्थर का बनाया होता है। यहाँ पे आप लोग जैसे देख सकते हैं यहाँ भेंटा जाता है।
कुछ इस प्रकार से जैसे कि आप देख रहे हैं। और यहाँ पे साधु संत लोग रहते हैं और आप भी यहाँ पे आइए, यहाँ पे नज़ारा लीजिए। और यहाँ पे जैसे कि आप देख रहे हैं, यहाँ पे ही वो घर बनते हैं जो पत्थर के बनाए जाते हैं। इसमें अपने लोग घर बना करके मन्नत मानते हैं। कहा जाता है कि यहाँ पे मन्नत आपकी पूर्ण हो जाती है। इस मंदिर में घर बना करके इसमें कहते हैं कुछ पैसा दान रखा जाता है दोस्तों। ये यहाँ के लोग साधु संत लोग बताते हैं और वही पैसे को ये जो साधु संत लोग रहते हैं वही सब उठा लेते हैं। अब ये हकीकत है या सच है ये तो आप लोग स्वयं इस पर जानकार होंगे और ऐसी ही जानकारी हम आपको बस नज़ारे के तौर पे हम आपको देते रहें कि क्या कैसे माहौल है यहाँ का। और जैसे आप यहाँ पे आएँगे तो कुछ इस प्रकार से एंट्री करेंगे रोप वे से, यानी उड़न खटोला से। आप कैसे, जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पे लोग सीढ़ी से भी चढ़ के आ रहे हैं। अगर आप सीढ़ी से भी चढ़ना चढ़ना चाहते हैं सीढ़ी से आ सकते हैं। कोई ज़रूरी नहीं है कि आप रोपवे से ही आएँ कि चालीस रुपये आपको देना ही पड़ेगा। नहीं, आपको पास पैसे नहीं हैं तो आप सीढ़ी से आ सकते हैं। अगर आपके पास पैसे हो या तो आपको अगर थकी लगती हो तो आप रोपवे यानी उड़न खटोला से आ सकते हैं, नहीं देख सकते हैं। यहाँ पे छोटे छोटे बच्चे लोग सीढ़ी से आ रहे हैं। आप देख सकते हैं दोस्तों, बहुत सारे लोग यहाँ पे सीढ़ी से आते हैं और जाते भी हैं। और जैसे कि आप देख रहे हैं दोस्तों, यहाँ का नज़ारा कुछ इस प्रकार से दिख रहा है। बहुत अच्छा सुंदर नज़ारा है दोस्तों। आप यहाँ पे आइए और ऐसी ही जानकारी के लिए हमारे इस यूट्यूब चैनल अनूप।